Navratri की बहुत सारी शुभकामनाएँ और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं शेयर करूँगी Newspaper से Dandiya बनाना। मैंने Myraa की Dandiya ड्रेस तो खरीद दी, बट Dandiya खरीदना भूल गई। इस सिचुएशन में हमेशा बाहर निकलना पॉसिबल भी नहीं है और जब मैंने ऑनलाइन डिलीवरी चेक की तो वो भी टाइम पे नहीं मिल रही थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसे घर पे ही बनाया जाए। अगर आप भी सेम सिचुएशन में हैं तो आपकी ये मुश्किल मैं आसान कर देती हूँ और मैं घर बताती हूँ कि आप घर पे ही आराम से Dandiya कैसे बना सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसे बनाना बहुत आसान है, इसमें आपके कोई पैसे नहीं लगने वाले हैं। आपके घर में जो चीज़ें अवेलेबल है आप उससे बना सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए newspaper, Fevicol, scissors, wooden stick, coloured paper या कलर्ड कोई भी क्लोथ आपके पास है या डेकोरेशन की कुछ चीज़ें जो आपके घर में ऑलरेडी अवेलेबल है, आप उससे इसे बना सकते हैं। इसमें आपको Newspaper लेकर उसे स्केल की हेल्प से दो हिस्सों में करना है और उसे वुडन स्टिक की हेल्प से इस तरह से रोल करना है। उसके किनारों को फेविकॉल से अच्छी तरह से चिपकाएं ताकि ये खुल ना पाए। हमें इसके मल्टीपल रोल बनाने हैं। उसके बाद आपको फिर से Newspaper लेनी है और उसके चार हिस्से करने हैं, कुछ इस तरह से। उसके बाद फिर से जैसे हमने रोल बनाया था वैसे ही वुडन स्टिक की हेल्प से हमें फिर से रोल बनाएंगे, बट ये उससे छोटे होंगे साइज़ में। उसके किनारों को आपको बहुत अच्छे से चिपकाना है ताकि निकलने के चांसेस ना रहें। और उसके बाद हमें एक Dandiya के लिए छः रोल लेने हैं और उसे हमें छोटे Newspaper वाले रोल जो हमने बनाए थे उससे बाइंड करना है, कुछ इस तरह से। बहुत ज़्यादा फेविकॉल लगाएं ताकि ये अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। हम ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि ये पूरी मजबूत रहे और इसके खुलने के चांसेस ना रहें। ये ऐसा दिखेगा पूरी तरह से बाइंड होने के बाद। आप चाहें तो Newspaper एक शीट लेके इसके ऊपर भी कवर कर सकते हैं, जो मैंने मिस कर दिया है। अब आप कलर्ड पेपर या फिर कलर कोई भी क्लोथ अगर आपके पास है शाइनिंग वाली, तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं इसको कवर करने के लिए। मैंने कलर पेपर लिया था बिकॉज़ क्लोथ मेरे पास अवेलेबल नहीं थी। उसके बाद फेविकॉल से अच्छी तरह से इसे हम रोल करके पूरी तरह से इसे इसके ऊपर चिपका देंगे और हम इसे अब डेकोरेट करेंगे। आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हो आप उसे यूज़ कर सकते हैं।
आप अपने मन मुताबिक जैसे भी इसे सजाना चाहते हैं सजा सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है, ये झटपट बन जाती है और आप रिग्रेट भी नहीं करेंगे बिकॉज़ ये बहुत ही सुंदर बन जाती है और आपको बिल्कुल फील नहीं होगा कि आपने इसे घर पे बनाया है। ये बाहर जैसी ही दिखेगी। आप मन मुताबिक इसे जितना चाहे डेकोरेट कर सकते हैं। आपकी जो पसंदीदा डेकोरेशन के डिज़ाइंस आपके दिमाग में हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से हमारी Dandiya बनके तैयार हो जा हो जाती है। हम इस तरह की दो Dandiya बनाएंगे, ये देखिए। तो अगर आप भूल गए हैं Dandiya ख़रीदना तो आप अभी बैठिए और झटपट बनाइए अपने बच्चे के लिए और अपने लिए Dandiya. ये बनाना बहुत ही आसान है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और comment करके ज़रूर बताएं और मेरे channel को subscribe करें। Thanks for watching.
Fly, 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 fly.